महाविद्यालयों की अपनी समस्या है। कम फीस पर प्रवेश लेते हैं और जिसमें से बड़ा हिस्सा विश्वविद्यालय को जाता है और शिक्षकों को वेतन तक नहीं मिल पाता है, जिसके वजह से लगभग 25 महाविद्यालय अपने यहाँ प्रवेश नहीं लेना चाहते हैं और बंद होने की कगार पर हैं। उपयुक्त बात करते हुए महाविद्यालय संघ के नेता हरिश्चंद्र सिंह पटेल ने बताया कि शिक्षा लाभ का कारोबार नहीं है, लेकिन जो महाविद्यालयों की स्थिति है उस पर सरकार को विचार करना चाहिए।
यहाँ पर स्थिति यह है कि हम छोटे थोड़ा सा पैसा लेकर के छात्रों के एडमिशन करते हैं, तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार से लेकर के पाँच हज़ार तक प्रति साल में इतना है। उसमें से आधा पैसा, आधा से ज़्यादा पैसा विश्वविद्यालय को भिन्न भिन्न मदों में देना पड़ता है। तो दो हज़ार लगभग दो हज़ार रुपया प्रति छात्र प्रति वर्ष महाविद्यालय को मिलता है, जिसमें से उसको शिक्षक को देना तमाम समस्याएँ हैं और इसीलिए तमाम महाविद्यालय अपने यहाँ शिक्षक भी नहीं रख पाते हैं। जब उनकी स्थिति पैसा देने की है ही नहीं और आधा से ज़्यादा पैसा विश्वविद्यालय ही ले लेता है तो शिक्षकों को किस आधार पर मानदेय दें, और शिक्षक भी इसलिए उनके यहाँ नहीं रुक पाते हैं। यही यही कारण है कि तमाम हमारे यहाँ राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय के अंतर्गत इस समय लगभग 25 महाविद्यालय अपने को सरेंडर कर चुके हैं, वह बंद कर दिए हैं कि नहीं चलाएंगे।
एक सवाल पर हरिश्चंद्र सिंह पटेल ने कहा कि स्ववित्त पोषित 126 महाविद्यालयों की विश्वविद्यालयों ने संबद्धता रोक दी है, जबकि महाविद्यालयों ने संबद्धता के लिए निरीक्षण शुल्क जमा किया हुआ था। निरीक्षण मंडल को पैसा ना मिलने की वजह से ये नहीं हो पाया, जबकि दो अध्यापकों को 200 विद्यालयों के निरीक्षण का काम दिया गया, जो 15 दिन में होना संभव नहीं था। महाविद्यालय संघ के नेता का कहना ये भी था कि महाविद्यालय ने इस सत्र के लिए आवेदन किया था, लेकिन अगले सत्र के लिए संबद्धता की बात हो रही है, जो कि अन्याय है, जबकि कोर्ट का निर्णय ये है कि संबद्धता एक बार की जा चुकी है तो फिर से करने की क्या ज़रूरत है, वो ही रहना चाहिए।
हमारे यहाँ शुरू में, अभी शुरू से लेकर के आज तक जिनकी संबद्धता नहीं हो पाती थी किसी कारणवश, उनका विस्तरण हो जाया करता था। इस साल 126 महाविद्यालयों का विस्तरण रोक दिया गया, संबद्धता रोक दी गई। उसका कारण ये था कि महाविद्यालयों ने विश्वविद्यालय को निरीक्षण करने हेतु 25 से तीस हज़ार रुपया निरीक्षण शुल्क भी अदा किया था, जिसका कि विश्वविद्यालय में तीन करोड़ चौवालीस लाख रुपया है, पड़ा हुआ है। और उसके एवज में जो निरीक्षक मंडल आता है वो कहता है कि मुझको विश्वविद्यालय पैसा देता नहीं, जब विश्वविद्यालय पैसा नहीं देगा तो मैं निरीक्षण क्यों करूं? नंबर एक। नंबर दो, इस साल मात्र पाँच अध्यापक थे जो गवर्नमेंट कॉलेज के, जिनको दो से कॉलेजेस का निरीक्षण करना था और पांच अध्यापक का पंद्रह दिन के अंदर दो से कॉलेज का निरीक्षण करना बिल्कुल असंभव था, इसलिए वह निरीक्षण नहीं कर पाए। निरीक्षण न होने के कारण तमाम महाविद्यालयों की संबद्धता अभी तक नहीं हो पाई है। इस पर हम लोगों का संघर्ष भी चल रहा है कि आखिर हमारा दोष क्या है। हमने जब पैसा जमा कर दिया, सब कुछ दे दिया, और तब मेरा निरीक्षण कराना तो विश्वविद्यालय की जिम्मेदारी है, विश्वविद्यालय करावे। और यही नहीं, महा तमाम महाविद्यालयों ने <clears throat> निरीक्षण करा करके 2022-23 के लिए संबद्धता का के लिए आवेदन किया था। सबसे दुखद इसमें ये रहा है कि उनको 2022-23 का संबद्धता ना तय करके 23-24 की संबद्धता दी गई, जो एक बहुत बड़ी अनियमितता है। आखिर जब हमने 2023-24 की संबद्धता मांगी ही नहीं और 2022-23 की मांगी, तो 2023-24 की संबद्धता देने का औचित्य क्या है? क्या बहुत बड़ा खेल है। और इस पर जस्टिस काटजू ने, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायाधीश ने एक आदेश भी पारित किया था कि बार बार पैनल कराना और बार बार संबद्धता के लिए आवेदन लेना एक यह एक पैसे का शोषण है। उन्होंने स्पष्ट कहा था, उन्होंने कहा या तो आप संबद्धता दो या तो निरस्त करो, स्पष्ट उनका आदेश है। लेकिन तमाम आदेशों के बावजूद भी विश्वविद्यालय, तमाम विश्व उत्तर प्रदेश के विश्वविद्यालय, सभी विश्वविद्यालय सिर्फ अपने निजी स्वार्थ के कारण हर बार संबद्धता का विस्तरण और संबद्धता कराते रहते हैं।
नकल विहीन परीक्षा का समर्थन करते हुए हरिश्चंद्र सिंह पटेल ने बड़ा आरोप ये लगाया और जांच की मांग की कि जब उड़न दस्ता विश्वविद्यालय और जिला अधिकारी के द्वारा बनाए जाते हैं, तब मूल्यांकन के समय एक प्रोफॉर्मा के तहत मास नकल की कॉपी क्यों डिक्लेयर की जाती है, जिससे 40 से पैंतालीस हजार बच्चों को डिबार कर दिया गया है। उड़न दस्ते ने जिन लगभग एक हजार छात्रों को पकड़ा, उनका डिबार होना तो माना जा सकता है, लेकिन एक प्रोफॉर्मा देकर मूल्यांकनकर्ता अध्यापकों के ऊपर दबाव बनाकर मास नकल को घोषित करना कितना सही है। हरिश्चंद्र सिंह पटेल ने आरोप लगाया कि एडिट महाविद्यालयों और स्ववित्त पोषित महाविद्यालयों के बीच भेदभाव किया जा रहा है, डिबार करने में इनकी जांच होनी चाहिए। हरिश्चंद्र सिंह पटेल का कहना है कि जिस विषय में मास कॉपी पकड़ी गई उस विषय का ही निरस्त होना समझ में आता है, लेकिन हर विषय का निरस्त करना सही नहीं लगता है।
देखिए, निश्चित है, बहुत ही तिवारी जी एक जो बहुत ही अहम सवाल है। हम सब लोगों का पूरी तौर पर प्रयास रहता है कि नकलविहीन परीक्षा हो, और हमारे यहाँ विश्वविद्यालय ने भी प्रयास किया कि नकल विहीन परीक्षा हो, जिस पर विश्वविद्यालय ने उड़न दस्ता बनाया, जिलाधिकारी के यहाँ से भी उड़न दस्ता बने, सबने भिन्न भिन्न केंद्रों पर जा कर के करीब सात से लगभग सात सौ लोगों को नकलचियों को पकड़ा, उनके खिलाफ कार्रवाई हुई। लेकिन जो दूसरा एक अहम पहलू रहा है बहुत बड़ा, और जो उत्तर प्रदेश के इतिहास में पहली बार हुआ है कि मूल्यांकन कक्ष में लोगों को मास कॉपी में डिबार किया गया, और ये डिबार पैंतीस हज़ार से लेकर के चालीस हज़ार के लगभग छात्रों का है। और डिबार इस तरह से किया गया कि वहाँ पर कुछ अध्यापकों को लगाया गया जो जिन्होंने एक प्रोफार्मा बना करके मूल्यांकन करने वाले शिक्षकों को दिया और कहा कि आप डिबार करो, मास कॉपी दिखाओ, यदि नहीं दिखाओगे तो हम आपका भुगतान नहीं करेंगे। इस पर एक जांच होनी चाहिए, बहुत बड़ी जांच का विषय है कि आखिर ये, ये स्थिति पैदा क्यों हुई। यही नहीं, तमाम अगर मास है, कॉपी है तो सबके लिए एक नियम लागू होना चाहिए। एडेड कॉलेज या कुछ सेल्फ कॉलेज के विद्यार्थियों को, जिन पर कुछ हमारे अधिकारी मेहरबान थे, उनके जो छात्र आ, मास कॉपी में पकड़े गए थे, उनसे तथाकथित आवेदन लेकर के तत्काल अविलंब दो मिनट के अंदर उनको छोड़ दिया। और पैंतीस से चालीस हज़ार छात्रों का क्या दोष है कि उनको आप प्रत्यावेदन भी नहीं दिए, बिना प्रत्यावेदन दिए, बिना उनको सुने आपने ऑनलाइन सब छात्रों का परीक्षा डिबार कर दिया। और यही नहीं, जिस विषय में छात्र मास कॉपी पकड़ा गया है उसकी परीक्षा आप निरस्त कर देते, चलो भाई कोई बात नहीं है, लेकिन यदि केमिस्ट्री में पकड़ा गया है तो उसको फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी सब की परीक्षाएं निरस्त कर दी गई, जो एक दुखद है। अच्छा, और एडेड और सेल्फ फाइनेंस में मतभेद क्यों है छात्रों के साथ कि उनके छात्र को आप छोड़ दे रहे हैं और स्ववित्त पोषित छात्रों को आप जो है डिबार कर रहे हैं।
स्ववित्त घोषित महाविद्यालयों पर बात करते हुए प्रबंधक नेता ने कहा कि स्ववित्त घोषित महाविद्यालयों की कोई नियमावली नहीं बनी है जो होनी चाहिए, और इसके अलावा सरकार के मानक के अनुसार टीचर रखे जाते हैं। फिर उनके वेतन के लिए सरकार को नियम बनाना चाहिए कि एक वेतन तय करे जिसमें से आधा वेतन सरकार दे और आधा वेतन स्ववित्त घोषित विद्यालय दे, लेकिन ऐसी कोई नियमावली न होने के कारण टीचरों का शोषण होता है।
इसमें एक तो सरकार का जो मानक कहता है, कोई स्ववित्त पोषित का नियमावली नहीं बनी है अभी तक इतने दिनों से, सबसे एक दुखद ये भी है। और दूसरा जो स्थिति है कि ईमानदारी के कहा जाए कि महाविद्यालय शिक्षकों को उनकी आवश्यकता अनुसार उचित वेतन नहीं दे पा रहा है। उसका कारण है कि छात्रों की कमी या पैसे के ना आना। हम लोगों का तो यह है कि हम लोग इस पर विशेषकर हम तो ये मांग उठाते हैं कि इसका दो डिवीज़न किया जाना चाहिए। जो स्ववित्त पोषित महाविद्यालय में शिक्षक कार्यरत हैं, अनुमोदित हैं, उनका मानदेय आधा मानदेय, जैसे मान लीजिए तीस हज़ार देना है, तीस हज़ार में पंद्रह हज़ार रुपया महाविद्यालयों से दिला दिलाया जाना चाहिए और पंद्रह हज़ार रुपया शासन दे। इसलिए कि जिससे कि अगर आप हमारे यहाँ पीएचडी और नेट अध्यापक अगर हम उसको दस हज़ार पंद्रह हज़ार देते हैं, या तो एक बहुत बड़ा जो शिक्षा का जो आ, हमारे पढ़े लिखे लोग हैं, नौजवान हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा नुकसानदेह है। इस पर तो सरकार मदद करे, आधा सरकार पैसा दे, मानदेय दे और आधा विश्व महाविद्यालय दे। अगर इस पर कोई महाविद्यालय नहीं देता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं।
प्रबंधक नेता का कहना था कि सारी मांगों को लेकर वे संबंधित मंत्रियों और कुलपति से मुलाकात कर चुके हैं। बाकी लड़ाई लंबी है, निचले स्तर पर ही समाप्त हो जाए तो सही है, नहीं तो कोर्ट का दरवाजा ही खटखटाना होगा।